Hello guys, welcome to in this channel. इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक गोलमेज सम्मेलन के बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए, आपके जितने भी कंपटीशन एग्जाम होते हैं उनमें से हिस्ट्री से, स्वतंत्रता आंदोलन से रिलेटेड गोलमेज सम्मेलन से एक क्वेश्चन लगभग आपके सभी एग्जाम्स में देखने को मिल जाते हैं। तो इस वीडियो में हम गोलमेज सम्मेलन से रिलेटेड 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं और जितने भी इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं यही सब 10 महत्वपूर्ण प्रश्न के इर्द गिर्द ही पूछे जाते हैं, इससे बाहर नहीं पूछे जाते। तो यह वीडियो आप पूरा देखिए, आपका गोलमेज सम्मेलन का जो टॉपिक है वो क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगी। इससे अलग या इससे दूसरा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। ओके गाइस, तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं गोलमेज सम्मेलन है क्या। तो देखिए क्या है गोलमेज सम्मेलन। जैसा कि आपको पता होगा कि ब्रिटिश सरकार जब भारत पर राज करती थी उस समय क्या हुआ था, नमक आंदोलन और बहुत से आंदोलन हुए थे। तो इन सभी आंदोलन को देखते हुए ब्रिटिश सरकार ने यह समझ लिया कि भारतीयों पर अब ज़्यादा दिन तक राज नहीं किया जा सकता, इसलिए उन्हें राजनीति में सत्ता देनी चाहिए। उन्होंने चाहा कि भारतीयों को राजनीति में सत्ता देनी ही पड़ेगी। इसको सोचते हुए उन्होंने लंदन में एक सम्मेलन आयोजित किया जिसका नाम था गोलमेज सम्मेलन। यह तीन बार यह सम्मेलन हुआ, प्रथम गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन और तृतीय गोलमेज सम्मेलन। जितने भी आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं इन तीनों गोलमेज सम्मेलन से ही पूछे जाते हैं। ओके गाइस, इसे बोलते हैं राउंड टेबल समिट। तो सबसे पहले देख लेते हैं प्रथम गोलमेज सम्मेलन। तो सबसे पहले आप तीनों गोलमेज सम्मेलन जो हुए थे उनका डेट याद रखेंगे, क्योंकि एग्जाम में अधिकतर डेट पूछे जाते हैं, जैसे कि तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था। तो यह आप इस डेट को स्क्रीनशॉट करके भी रख सकते हैं, जैसे कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 को हुआ था। ओके, सेकंड हुआ था द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 से 1 जनवरी 1931। ओके, और जो लास्ट था तृतीय गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 को। ओके, तो यह जो डेट था इसे डेट है उसे आप अच्छे से याद रखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं, सबसे देखते हैं पहला प्रश्न। देखिए पहला प्रश्न क्या है, गांधी जी ने कौन से गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार यही क्वेश्चन रिपीट किया जाता है अधिकतर हर एग्जाम में। तो याद रखेंगे गांधी जी ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में क्या लिया था, भाग लिया था। यह यह क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछा जाता है, कांग्रेस के प्रतिनिधित्व के तौर पे किन्होंने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। याद रखेंगे महात्मा गांधी जी ने कांग्रेस का प्रतिनिधित्व के तौर पे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। और याद रखेंगे इन्होंने प्रथम और तृतीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। ओके गाइस, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, दूसरी गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, 7 सितंबर 1931। डेट याद रखेंगे आप तीनों गोलमेज सम्मेलन का। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तीनों गोलमेज सम्मेलन में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो तीनों गोलमेज सम्मेलन हुए थे उनमें उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका आंसर है ऑप्शन टू रैमसे मैकडोनाल्ड। क्या थे? रैमसे मैकडोनाल्ड उस समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। ओके, नाम याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसे दलित वर्ग के प्रतिनिधि के रूप में तीनों गोलमेज सम्मेलन में आमंत्रित किया गया था? तो किसे किया गया था? तो इसका आंसर है option three doctor B Bhimrao Ambedkar ji को। किसे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को तीनों गोलमेज सम्मेलन में दलित वर्ग के प्रतिनिधित्व के रूप में क्या किया गया था? आमंत्रित किया गया था। याद रखेंगे, एक और क्वेश्चन इससे पूछा जाता है, तीनों गोलमेज सम्मेलन में कौन भाग लिया था? तो याद रखेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कांग्रेस ने कौन सी गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? क्या पूछा गया है? कांग्रेस पार्टी थी, उन्होंने कौन से गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? तो इसका आंसर है ऑप्शन टू द्वितीय। द्वितीय में कौन? जिनमें महात्मा गांधी कांग्रेस के प्रतिनिधित्व के तौर पे क्या लिए थे? भाग लिए थे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, किस गोलमेज सम्मेलन के असफलता के बाद गांधी जी ने पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया? कौन से गोलमेज सम्मेलन की असफलता के बाद गांधी जी ने क्या किया? पुनः सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया। तो इसका आंसर था ऑप्शन टू द्वितीय। ओके, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो कि असफल हो गई थी, जिसमें गांधी जी क्या होते, वहाँ ब्रिटिश से खाली हाथ वापस आए थे। यह, यह इस सम्मेलन के बाद गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया था। याद रखेंगे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जब हुआ था इसका कोई निष्कर्ष नहीं निकला था। ओके, इसका कोई रिजल्ट नहीं आया था, इसलिए इसे असफल बोला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तृतीय गोलमेज सम्मेलन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया? तो इसका आंसर है ऑप्शन थ्री फोर्टी सिक्स। ओके, छियालीस प्रतिनिधियों ने तृतीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। याद रखेंगे, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोलमेज सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? जो गोलमेज सम्मेलन हुए थे लंदन में, उसका उद्घाटन किसने किया? तो इसका आंसर है ऑप्शन थ्री जॉर्ज पंचम ने। उस समय वहाँ के क्या थे? ब्रिटिश सरकार के यह सम्राट थे, या बोला जाए तो यह उस समय वहाँ के राजा थे। कौन? जॉर्ज पंचम। इन्होंने क्या किया था? उस गोलमेज सम्मेलन का उद्घाटन किया था। और उस समय प्रधानमंत्री कौन थे ब्रिटिश में? तो ये थे Ramsay MacDonald. Okay, next question देखते हैं, कौन सी गोलमेज सम्मेलन में विंस्टन चर्चिल ने गांधी जी को देशद्रोही फकीर बोला था? बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। कौन से गोलमेज सम्मेलन में किसने? विंस्टन चर्चिल, नाम याद रखेंगे, ये भी पूछा जाता है गांधी जी को किसने देशद्रोही फकीर बोला था, तो याद रखेंगे विंस्टन चर्चिल ने। कौन से में? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तृतीय गोलमेज सम्मेलन के दौरान वायसराय कौन थे? जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था उस समय भारत के वायसराय कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, लॉर्ड वेलिंगटन। कौन थे? लॉर्ड वेलिंगटन उस समय वायसराय थे। देखिए प्रथम गोलमेज सम्मेलन के समय वायसराय कौन थे? तो वो थे लॉर्ड इरविन, ये भी याद रखेंगे। और प्रथम के बाद द्वितीय और जो तृतीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था उस समय वायसराय थे लॉर्ड वेलिंगटन, ये भी बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। तो ये तो थे दस महत्वपूर्ण प्रश्न। इन्हीं दस महत्वपूर्ण प्रश्न के इर्द गिर्द आपके जितने भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं इस टॉपिक से इसी में से आते हैं। ओके गाइस, तो इस वीडियो में इतना ही। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.